glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है momentofcoupleonacurrentcarryingloopinauniformmagneticfield, अर्थात एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप पर बलयुग्म का आघूर्ण निकालना है बच्चों। तो बच्चों, आप पहले से जानते हैं बच्चों कि बलयुग्म कैसे बनता है और उस बलयुग्म का हमने क्या निकालना है, आघूर्ण निकालना है बच्चों। जब हमने आपको बच्चों जो है वैद्युत द्विध्रुव बताया होगा तो बच्चों वहाँ भी हमने आपको इसको पढ़ाया होगा बच्चों। तो यहाँ पर पूरी कोशिश की जा रही है बच्चों कि आपको यहाँ पर जो बलयुग्म का आघूर्ण हम निकालेंगे उसको आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले बच्चों जो आप यहाँ पर चित्र देख रहे हैं, मैं इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ बच्चों। ये उसका टॉपिक तो मैंने आपको बता दिया बता, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में ये लिखा है बच्चों यहाँ पे, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप पर बलयुग्म का आघूर्ण। एक समान चुंबकीय क्षेत्र है बच्चों, ये भी मैंने पहले आपको बता दिया। एक समान चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, धारावाही लूप है बच्चों। इस प्रकार से धारावाही लूप का मतलब जो है बच्चों कि उसमें धारा बह रही है, आयताकार हो सकता है, वृत्ताकार हो सकता है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर अब मैं लिए चलता हूँ बच्चों आपको, ये फिगर मैंने बनाया है, थोड़ा सा बच्चों आप ध्यान देंगे, ये फिगर बनाया है, ठीक है बच्चों। यहाँ पर ये एक क्षेत्र चुंबक है, शक्तिशाली चुंबक है, उसके ध्रुव हैं बच्चों, दिखाई दे रहे बच्चों एन और एस। ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है बच्चों, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। और इसमें बच्चों जो है एक आयताकार कुंडली को हमने लटका रखा है बच्चों, ये आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, ठीक है बच्चों। आयताकार कुंडली बच्चों मैं इसको लिखूंगा नहीं, आयताकार कुंडली को क्या नाम पढ़ेंगे बच्चों, ये पी यहाँ पर लिखा है, पी क्यू आर और एस, ये आयताकार कुंडली है। यहाँ पर आयताकार कुंडली की जो लंबाई है उसको मैंने ये बी लिखा है बच्चों, दिखाई दे रहा है बच्चों, ये लंबाई है तो ये भी लंबाई हो जाएगी, दो लंबाई दो चौड़ाई हो जाएंगी, ये बी है, ठीक है। पी क्यू कितना है बच्चों, बी है। आर एस पी, आर एस पी कितना हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। और क्यू आर उसकी चौड़ाई को मैंने ए दिखा रखा है बच्चों, ठीक है। तो पी एस पी कितना ए हो जाएगा बच्चों। लंबाई को चाहे तुम ए दिखाओ और चाहे बी दिखाओ, आप कुछ भी लिख सकते हैं बच्चों। जब क्षेत्रफल आएगा आयत का तो लंबाई गुणा आएगा चौड़ाई आएगा, लंबाई को बी कहेंगे तो बी ए आएगा, लंबाई को ए कहेंगे तो ए बी आएगा, तो क्षेत्रफल उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ना। आप लंबाई चौड़ाई कुछ भी दिखा दो बच्चों। आप यहाँ पर देखो, इतना मैं लिखूंगा नहीं बच्चों, वीडियो को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर बच्चों यहाँ पर इस कुंडली में आप धारा प्रवाहित कर रहे हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। कहाँ से शुरू किया हमने, देखो यहाँ बाह्य परिपथ से जोड़ेंगे, यहाँ पर तो बच्चों जो है बाह्य परिपथ बना नहीं रखा है, इसको आप बैटरी से जोड़ेंगे या जो एसी मेन से जोड़ेंगे बच्चों। तो देखो बच्चों धारा Q से R की ओर बह रही, दिखाई दे रहा है बच्चों सबको, Q से R की ओर धारा बही, फिर ऊपर की ओर गई धारा, इधर जो है ये जो इस प्रकार से ऊपर की ओर गई बच्चों धारा, मैं यहाँ पर दिखा दूं बच्चों, ये धारा इस प्रकार से ऊपर गई, यहाँ से S से P की ओर गई और फिर कहाँ गई, नीचे आ गई इस प्रकार से। तो बच्चों यहाँ पर आयताकार कुंडली, ठीक है बच्चों, यहाँ पर आयताकार कुंडली की चारों भुजाएं, चारों भुजाएं, ठीक है बच्चों, चार भुजाएं दिखाई दे रही हैं बच्चों, P Q, Q R, R S और एस पी, ये चार आयताकार कुंडली की चारों भुजाएं धारावाही, धारावाही चालक के समान, के समान व्यवहार करेंगे। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब आपने ये भी पढ़ा बच्चों, थोड़ा सा बता दूं इसमें कितने चालक बन जाएंगे, चार चालक बन जाएंगे। और चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर क्या लगता है, बल लगता है। मैं की पॉइंट इसको बता रहा हूं बच्चों, पहले भी मैंने बताया है कि चुंबकीय क्षेत्र में ये महत्वपूर्ण है। चुंबकीय क्षेत्र कौन बना रहा है बच्चों, चुंबक बना रहा है। और इसमें हमने इस कुंडली को रखा है, तो कुंडली में कितनी भुजाएं हैं, चार भुजाएं, तो चारों भुजाएं जो हैं क्या करेंगी, धारावाही चालक के समान व्यवहार करेंगी। अब की पॉइंट है जो पहले भी आता बच्चों, धारावाही, धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उस पर एक बल कार्य करता है। ठीक है बच्चों, इससे पहले मैंने आपको बता दिया बच्चों कि धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उस पर एक बल कार्य करता है। और इस बल का मान कितना बताया था बच्चों मैंने आपको, आई।
B L sine theta. ठीक है बच्चों, मैंने आपको बताया था कि धारावाही चालक पर लगने वाला बल, और बच्चों मैंने इसको अनुगमन वेग के आधार पर भी आपको क्या किया था बच्चों, आपको इसको बताने की कोशिश की थी। ठीक है बच्चों, अब कुंडली है उसमें चार भुजाएं हैं। ठीक है बच्चों, इसमें मैंने कहा था दो भुजाएं, ध्यान देंगे बच्चों, आप यहाँ पर ध्यान देंगे, यहाँ पर जो बच्चों ये पी क्यू भुजा और एस आर भुजा, ये जो है चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, और यहाँ पर क्यू आर ये दिखाई दे रहा है बच्चों, मतलब जो चौड़ाई वाली भुजा है, जो चौड़ाई वाली भुजा है, यहाँ पर ये, ये चौड़ाई वाली भुजा है और ये भी चौड़ाई वाली भुजा है, ये लंबाई, दो लंबाई वाली भुजा है, दो चौड़ाई, तो लंबाई वाली भुजा अर्थात पी क्यू और आर एस ये चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हैं, और जो चौड़ाई वाली भुजा है पी एस और क्यू आर ये चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हैं। तो बच्चों जो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होंगे तो उन पर कोई बल नहीं लगेगा बच्चों। अब मैं इसको समझा दूं, फिर बताया बच्चों हमने, यदि पहला, यदि थीटा बराबर जीरो डिग्री अर्थात क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर। ठीक है बच्चों, अब मैं यहां बता दूं बच्चों चुंबकीय क्षेत्र के समांतर कौन है, ये देखो कौन कौन सी भुजाएं बच्चों, लिखो पी एस और क्यू आर, कौन कौन भुजाएं हैं बच्चों, यहां पर मैं लिख दूं पी एस तथा क्यू आर भुजाएं। ठीक है बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र के क्या हैं बच्चों, समांतर हैं, और ये इन पर बल नहीं लगेगा। यहां देखो बच्चों, एफ बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, आई तो धारा है, बी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, और एल लंबाई, उसकी लेंथ कितनी मानी बच्चों मैंने, ए मानी है मैंने। ठीक है बच्चों, और इनटू हो जाएगा बच्चों कितना, साइन जीरो डिग्री। और बच्चों सारे बच्चे जानते हैं कि साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होता है, तो बच्चों ये फोर्स कितना आ जाएगा बच्चों, जीरो आ जाएगा। ठीक है बच्चों, एक बात समझ गए आप, मैंने आपको क्लियर करा दिया बच्चों कि ये जो आयताकार कुंडली है इसकी दो समांतर भुजाओं में, ये जो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर आने वाली जो भुजाएं हैं पी एस और क्यू आर में कोई बल नहीं लगेगा। अब कौन भुजा बची बच्चों, एक पी क्यू बची और दूसरी एस आर बची, ये चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हैं। अब मैं यहाँ पर फिर उसको ऊपर ले जा रहा हूँ, देखो दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट है थीटा बराबर 90 डिग्री। ठीक है, थीटा बराबर 90 डिग्री, इसका मतलब क्या हुआ, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, ठीक है बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, ठीक है बच्चों। यहाँ पर कौन कौन सी भुजाएं मैं लिख दूं बच्चों, फिर एक बार देख लो बच्चों। यहाँ पर देखिए बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत कौन है बच्चों, एक भुजा क्या है, पी क्यू है, और दूसरी भुजा क्या है, आर एस है। तो देखो कौन कौन सी भुजाएं हैं, पी क्यू तथा आर एस भुजाएं, ठीक है बच्चों। ये चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, धारावाही चालक हैं वो, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर साइन, यहाँ पर थीटा 90 हो जाएगा, तो साइन 90 का मान कितना हो जाएगा बच्चों, 1 हो जाएगा। तो कितना बल लगेगा बच्चों, एफ बराबर आई बी, और बच्चों उसकी लंबाई कितनी मानी बच्चों, यहाँ देखो उसकी लंबाई कितनी मानी बच्चों, इसकी लंबाई कितनी मानी है मैंने बी, है ना बच्चों। तो लेंथ की जगह पर कितना जाएगा बच्चों, यहाँ देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर आई बी और उसकी लंबाई बी है, और साइन ऑफ कितना हो जाएगा बच्चों, 90 डिग्री हो जाएगा। और इन पे अधिकतम बल लगेगा बच्चों, कितना लग जाएगा, I B into small B, ठीक है बच्चों, इतना बल इसमें लग जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। अब क्या होगा बच्चों, मैं थोड़ा सा देखो बच्चों, मैंने ये फिगर और बना रखी इसमें, लेकिन यहाँ पर अब क्या होगा, अब ये देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर बता रखा है, थोड़ा सा आप ध्यान देंगे इसमें। यहाँ पर बच्चों ये देखो, एक फोर्स ये हुआ, ये ऊपर क्यों लगेगा, ठीक है बच्चों, क्योंकि धारा की दिशा ऊपर है, तो ये ऊपर क्यों लगेगा बच्चों, आउटवर्ड, ऊपर की ओर, इस तल के ऊपर की ओर लगेगा। और ये कहाँ लगेगा, अंदर की ओर लगेगा बच्चों, ठीक है बच्चों। ये फोर्स ये अप है, और ये क्या है, यहाँ पर भी लिखा है बच्चों, ये, ये अप, ये, ये यहाँ पर ये सॉरी बच्चों, ये आई डाउन है, ये अंदर की ओर लगेगा। और यहाँ आई क्या है, आई क्या है, ये आई अप लिखा है, ऊपर, ऊपर की ओर, तो ये फोर्स ऊपर बाहर की ओर लगेगा और ये फोर्स अंदर की ओर लगेगा बच्चों। कागज़ का जो तल है ना, उसके ये कहाँ लगेगा, बाहर की ओर। ये देखो बच्चों, ये देखो मैं दिखा रहा हूँ, ये देखो बाहर की ओर। देखो बच्चों, मैं थोड़ा सा दिखाने का प्रयास करता हूँ आपको। ये है ना बच्चों, यहाँ पर देखो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ बच्चों, ये तल है ना कागज़ का, ये यहाँ पर दिखा नहीं पा रहा हूँ बच्चों, ये कागज़ का तल है ना, ये ऊपर की ओर, ठीक है, और नीचे की ओर, ये नीचे की ओर, ठीक है। तो ये वाला फोर्स ऊपर की ओर और ये वाला फोर्स नीचे की ओर लगेगा बच्चों। देखो बच्चों, ये वाला फोर्स ये कितना लगेगा बच्चों इसमें, ये मैंने दिखा रहा I B into small B, ये फोर्स क्या लगेगा, ये ऊपर की ओर लगेगा और ये नीचे की ओर लगेगा। अब बच्चों आपको एक चीज़ समझानी है बच्चों कि कपल कब बनता है, अर्थात बल युग्म कब बनता है बच्चों, थोड़ा ध्यान देंगे, चित्र में बार बाद में फिर समझाऊंगा बच्चों। यहाँ देखिए बच्चों, एक फोर्स ये देखिए बच्चों, ये देखिए ध्यान दे रहे हैं, ये अप है, ये देखो दोनों फोर्स बराबर होंगे क्योंकि जो है बच्चों धारा भी वही है और उनकी लंबाई भी वही है, चुंबकीय क्षेत्र भी वही है, तो दोनों फोर्स बराबर होंगे। देखो बच्चों एक फोर्स ये है, ये अप है, यू अप, ये देखिए बच्चों, और ध्यान से देखिए एक फोर्स ये नीचे लग रहा है बच्चों, ये देखिए ये कहाँ लग रहा है बच्चों, ये नीचे लग रहा है, एफ डाउन, ये नीचे क्यों लग रहा है। अब क्या होता है बच्चों, जब दो फोर्स इक्वल होते हैं, दो फोर्स इक्वल होते हैं माने बराबर होते हैं और समांतर होते हैं और विपरीत होते हैं, ठीक है बच्चों, और इनकी क्रिया रेखाएं भी अलग-अलग हैं, तो बच्चों ये क्या करते हैं, एक बलयुग्म बनाते हैं। ठीक है बच्चों, ये दोनों फोर्स क्या बना देंगे बच्चों, एक बल युग्म बना देंगे। ठीक है बच्चों, जो, जो भुजाएं चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत पड़ रही हैं दोनों भुजाएं, उनमें लगने वाला जो फोर्स है, एक ऊपर की ओर है कागज़ के तल के, एक कागज़ के तल के नीचे की ओर है, वो परस्पर बराबर हैं, विपरीत हैं और समांतर हैं, उनकी क्रियाएं रेखाएं अलग-अलग हैं। ऐसे फोर्स क्या करते हैं बच्चों, एक बलयुग्म बनाते हैं, और बलयुग्म हमेशा क्या करता है बच्चों, उसको घुमाने की कोशिश करता है। इस बलयुग्म, इस बलयुग्म को कहते हैं बच्चों विक्षेपक बलयुग्म, विक्षेपक बल युग्म, डिफ्लेक्शन कपल। ठीक है बच्चों, ये जो है बलयुग्म बनाएगा बच्चों। तो बलयुग्म आपने समझ लिया बच्चों। अब यहाँ पर जो बच्चों ये फिगर है इसको मैं फिर इस फिर लूंगा बच्चों इसको। तो बच्चों यहाँ पर हमने जो है वो किस प्रकार से फोर्स बना दिया, मैं फिर फिगर बना रहा हूँ बच्चों, आप ध्यान देंगे बच्चों, इसमें ध्यान देंगे। इस भुजा में, लंबाई वाली भुजा में दोनों इस प्रकार की भुजाएं हैं, मैं फिर बना दूं, ये भुजाएं हैं। ठीक है बच्चों, ये दो भुजाएं थी, ये देखो बच्चों, ठीक है। यहाँ पर मैं बता दूं, मैं फिर इस कागज़ को यहाँ ले आता हूँ बच्चों। ये देखिए बच्चों, कौन कौन सी भुजाएं हैं बच्चों, पी क्यू और आर एस। ठीक है बच्चों, तो ये भुजा क्या थी बच्चों, पी क्यू थी। ठीक है बच्चों, और ये थी आर एस। ये देखिए ध्यान से देखिए बच्चों, इसमें फोर्स, इसमें देखो बच्चों ये मैग्नेटिक फील्ड था, ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये फोर्स इसमें लग रहा है, ये देखो ये फोर्स लग रहा है बच्चों। ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये फोर्स बच्चों इस प्रकार से लग रहा है। ये देखिए ध्यान से देखिए बच्चों, ये फोर्स यहाँ पर लग रहा है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये दोनों फोर्स यहाँ पर क्या बनाएंगे, एक बलयुग्म बनाएंगे। और ये देखिए बच्चों, इनके बीच की दूरी किसके बराबर हो जाएगी, इसकी चौड़ाई, इसकी चौड़ाई जो मैंने क्या मानना कि बच्चों, ये मैं फिर यहाँ पर बना दूं तो बच्चों, ये देखो फिगर में फिर आ गया बच्चों। यहाँ पर देखिए एक भुजा पी क्यू है, ये फोर्स लग रहा है ना बच्चों यहाँ पर देखिए एफ, और एक ये, ये भी, ये भी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, ये भी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, इसमें भी फोर्स एफ लगेगा, इसमें फोर्स, लेकिन इन फोर्सों का क्या होगा बच्चों, ये फोर्स जो है बराबर तो हैं, ठीक है बच्चों, समांतर हैं और विपरीत हैं। अब देखो बच्चों, मैं अगर इसको इससे मिला देता हूँ, ये देखो बच्चों, तो ये क्या आ जाएगी थी, इसकी जो चौड़ाई है वो किसके बराबर है बच्चों, ए के बराबर है। अब ये क्या बना देंगे इसमें, ये इसमें बलयुग्म बना देंगे। ये देखो बच्चों, तो इस बलयुग्म का मान कितना हो जाएगा बच्चों, बलयुग्म में से कोई सा भी विक्षेपक बलयुग्म, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ बच्चों, विक्षेपक बल युग्म, ठीक है बच्चों। अब बच्चों चाहे इस एफ को लो चाहे इस एफ को लो, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, आई बी इंटू बी, ठीक है बच्चों, आई बी इंटू बी। बच्चों मैंने ये निकाल रखा है, ये देखो यहाँ पर निकाल रखा, मैंने पहले ही निकाल रखा बच्चों, ये देखिए ये निकाला था ना बच्चों, ये देखिए आई बी इंटू बी, क्योंकि ये आई बी एल होता है तो एल की जगह पर उसकी उसकी लंबाई कितनी मान रखी थी मैंने, बी मान रखी थी, आई बी इंटू बी आ जाएगा बच्चों। अब बच्चों देखिए यहाँ पर जो है, अब हमने इसका क्या निकालना है, इस बलयुग्म का आघूर्ण निकालना, आघूर्ण के लिए लंब दूरी चाहिए। अब ये देखिए बच्चों, ये फिगर मैंने बना रखा है, ये देखो यहाँ पर ये फिगर बना रखा मैंने, देखो बच्चों यहाँ पर जो है बच्चों ये चुंबकीय क्षेत्र है, दिखाई दे रहा है बच्चों आपको, ये चुंबकीय क्षेत्र। थोड़ा मैं इसको इस प्रकार से यहाँ पर रख दूँ, ये देखिए ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र है, देखो ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी है, ठीक है बच्चों। अब ये जो है ये कुंडली का तल है, ये कुंडली का क्या है, तल है, और इसका अक्ष जो होगा, कुंडली का जो अक्ष होगा, इस कुंडली के तल पर हम क्या खींचेंगे, लंब खींचेंगे बच्चों। क्या खींचेंगे, कुंडली के तल पर हम क्या खींचेंगे, एक लंब खींचेंगे, वही उसका अक्ष हो जाएगा। क्या है बच्चों, एन एन डैश, दिखाई दे रहा है बच्चों, एन एन डैश इसका क्या है, अक्ष है। अक्ष क्या है, कुंडली का जो तल है। अब मान लीजिए बच्चों ये है मेरे पास, ये ला रहा हूं मैं, है ये है मेरे पास, इसका तल ये है ना, ये दिखाई दे रहा है, ये तल है, इसके लंबवत इस पे क्या खींचेंगे, लंब खींचे, वही वही इसका अक्ष हो जाएगा बच्चों। तो इधर देखिए बच्चों, ये कुंडली का तल, तल है और इस पे लंब खींच दिया, और ये लंब जो है कुंडली का जो अक्ष है, अर्थात कुंडली के तल पर खींचा गया जो लंब है, वो चुंबकीय क्षेत्र के साथ कितना कोण बना रहा है बच्चों, थीटा कोण बना रहा है। तो ये भुजा कितनी हो जाएगी बच्चों, ये भुजा कितनी हो जाएगी, ये भुजा बच्चों ये हो जाएगी, जो चौड़ाई वाली भुजा है, चौड़ाई वाली भुजा किसने कितनी मान रखी है बच्चों, मैंने ए मान रखी है। तो बच्चों यहाँ पर ध्यान देना आपको, ये एंगल थीटा है ना बच्चों, यहाँ पे ये थीटा, ये एंगल थीटा है, तो ज्यामिति के अनुसार ये एंगल भी थीटा हो जाएगा। आपको इसको ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना बच्चों, क्योंकि ज्योमेट्री के अनुसार ये थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा, ठीक है बच्चों, ये थीटा हो जाएगा। अब देखो बच्चों, हमको जो है बलयुग्मों का आघूर्ण निकालना है, तो लंब दूरी कौन हो जाएगी बच्चों, ये देखिए एक फोर्स ये है और एक फोर्स ये है, दिखाई दे रहा है दो फोर्स, इनके बीच की जो लंब दूरी है बच्चों, तो आपको ये आपको निकालना है, ठीक है। ये भुजा निकालनी है, इसके बीच की लंब दूरी में ये भुजा आएगी। तो ये भुजा कितने आ जाए, आ जाएगी बच्चों, ये भुजा साइन, साइन थीटा से, ये साइन थीटा के सामने की भुजा है, तो मैं यहाँ पर बना दूं बच्चों इस प्रकार से, मैं यहाँ पर, यहाँ पर निकाल देता हूँ, यहीं पर निकाल देता हूँ बच्चों। यहाँ देखिए, ध्यान से दे, ध्यान देना आपको, इस फिगर के द्वारा यहाँ पर निकाल दूंगा बच्चों। यहाँ देखिए बच्चों, तो साइन थीटा बराबर जो इसका लंब है, साइन थीटा बराबर लंब बटे क्या हो जाएगा, लंब बटे क्या हो जाएगा बच्चों, कर्ण हो जाएगा, ठीक है बच्चों। और लंब तो आपने निकालना है, लंब अब बटे कर्ण, कर्ण क्या हो जाएगा बच्चों, ये देखिए यहाँ पर कर्ण क्या हो जाएगा, इसकी जो, इसकी जो चौड़ाई है, चौड़ाई कितनी है, ए है, चौड़ाई कितनी है बच्चों, ये दिखाई दे रहा है बच्चों, ये चौड़ाई, चौड़ाई ए नहीं है, ये, ये बी है, तो ये क्या है, ए है, तो इसका कर्ण कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा बटे ए। ये देखो बच्चों आ गया। और यहाँ पर लंब कितना हो जाएगा, लंब बराबर हो जाएगा ए साइन ऑफ थीटा। ये देखो बच्चों, अब बच्चों आपने क्या निकाल दिया, यहाँ देखिए आपने बल भी निकाल दिया, आपने क्या निकाल दिया, बल भी निकाल दिया। ये देखिए विक्षेपक बल युग्म तो निकाल दिया, किस भुजा में लगने वाला बल, पी क्यू और आर एस भुजा में लगने वाला बल, कोई दोनों में से एक बल आपको लेने हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। अब बल युग्म का आघूर्ण, ठीक है बच्चों, अब क्या हो जाएगा, विक्षेपक बल युग्म का आघूर्ण, विक्षेपक बल युग्म का आघूर्ण, इसको हमेशा टॉ द्वारा लिखा जाता है बच्चों। टॉ आपने वहाँ भी पढ़ा है, जो आपने जब जो है आपने जो है बल युग्म का आघूर्ण वहाँ भी निकाला है जब वैद्युत द्विध्रुव में, ठीक है बच्चों। तो कितना हो जाएगा बेटा, टॉ बराबर क्या हो जाए, आघूर्ण क्या होता है, बल गुणा गए लंब दूरी, लंब दूरी, बल गुणा गए क्या हो जाएगा बच्चों, लंब दूरी हो जाएगी, ठीक है बच्चों। अब बल कितना निकाले, निकाला बच्चों, I I B capital B into B, और लंब दूरी कितनी निकाली बच्चों मैंने, ए साइन थीटा, ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर अलग अलग फिगरों में अलग अलग, किसी में, किसी में चौड़ाई को बी लिखा है, किसी में लंबाई को ए लिखा है। तो बच्चों आपको कॉन्सेप्ट आने चाहिए, आप कुछ भी लिखो उसका फॉर्मूला वही आने वाला है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर टॉ बराबर कितना आएगा बच्चों, आई बी तो सही है, कैपिटल बी तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, और ए बी इंटू ए को मैं अलग कर रहा हूँ। तो बताओ बच्चों, आप ही बताओ, बी इंटू ए को अलग क्यों किया, क्योंकि आयत का जो क्षेत्रफल होता है, आयत का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है बच्चों लंबाई गुणा गई चौड़ाई। तो बच्चों ए बी इंटू ए क्या हो गया, उस कुंडली का क्षेत्रफल। ठीक है बच्चों, तो टॉ बराबर कितना आएगा बच्चों, I B A sine theta. ठीक है बच्चों, और यदि ये तो एक फेरे के कारण है, यदि कुंडली में एन फेरे हैं, यदि यदि कुंडली में एन फेरे हों तो ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, एन फेरे हो जाए, एन से गुणा कर दें, एक फेरे के कारण इतना इतना जो है क्या लग रहा है, बल युग्म का आघूर्ण लग रहा है, तो एन फेरे के कारण कितना हो जाएगा बच्चों, एन से गुणा कर देंगे, N I N I A B A B sine theta. ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है बच्चों, जो कि महत्वपूर्ण आ रहा है, यहाँ पर जो N I A N I A है, इसको चुंबकीय आघूर्ण कहते हैं। एन आई ए को हम एम कह देते हैं, इसको कहते हैं बच्चों चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। जैसे वहां वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण आए ना, द्विध्रुव आघूर्ण। ठीक है बच्चों, ये चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण हो गया बच्चों। जैसे बच्चों वहां पी बराबर टू क्यू आए ना वैद्युत द्विध्रुव में, उसी प्रकार से यहाँ पर एन आई ए को क्या लिखा जाता है, तो बच्चों ये फॉर्मूला ही हो गया। और बच्चों इस पे सवाल पूछा जाता है बच्चों, एन आई ए ये क्या है, चुंबकीय आघूर्ण है। क्या बच्चों, चुंबकीय आघूर्ण है। तो बच्चों कितना हो जाएगा बच्चों, टॉ बराबर कितना हो जाएगा, टॉ बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, एन आई ए की जगह पर क्या लिख दूं बच्चों मैं, एम, एम लिख दूं, M B sine of theta. तो बच्चों ये आ गया आपका विक्षेपक बलयुग्म का आघूर्ण, विक्षेपक बलयुग्म का आघूर्ण बच्चों। और मैंने इस प्रकार से इसको पॉइंट आउट कर दिया। ये देखिए बच्चों, ये फॉर्मूला आ गया बच्चों। अब बच्चों मैं थोड़ा सा आपको और क्लियर करा दूं, इस एम का मात्रक क्या हो, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक क्या होगा, एम का <coughs> सॉरी बच्चों, एम का मात्रक क्या होगा बच्चों, ठीक है बच्चों। और बीमा भी इसकी पूछी जाती है बच्चों। तो एम बराबर क्या है बच्चों, एन आई ए। ठीक है बच्चों, एन क्या है, फेरों की संख्या है। ठीक है बच्चों, तो संख्या को तो हम लिखेंगे नहीं कोई। अब यहां पर आई क्या है, आई क्या है बच्चों, एम का मात्रक, एम का मात्रक बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, एन का तो कोई मात्रक होगा नहीं, आई का मात्रक क्या हो जाएगा, एम्पियर।
<coughs> सॉरी एम्पियर बच्चों। और ए क्या है बच्चों, क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल का क्या हो जाएगा, मीटर वर्ग, एम्पियर मीटर वर्ग, ठीक है बच्चों। तो ये हमने इसका क्या निकाल, मात्रक भी निकाल दिया। तो बच्चों आप जो हैं वीडियो को जो है शुरू से अंत तक देखते रहें। और अब मैं आपको चुंबकीय आघूर्ण के बारे में मैंने आपको बता दिया बच्चों। तो जिस प्रकार से आपने वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण पढ़ा है, उसी प्रकार से वैद्युत द्विध्रुव भी जो है, यहाँ पर भी द्विध्रुव है बच्चों, और वहाँ पर चुंबक भी क्या बनाता है, एक वैद्युत द्विध्रुव बनाता है बच्चों, ठीक है। उसके दो ध्रुव हैं, एक एन है एक एस है। तो जिस प्रकार, जिस प्रकार से दो समान और विपरीत आवेश जो हैं वैद्युत द्विध्रुव बनाते हैं, उसी प्रकार से दो चुंबक के विपरीत ध्रुव जो हैं क्या बनाते हैं, चुंबकीय आघूर्ण बनाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।